आज हम लोग असेंब्ली टाइम में क्या करने बाले हैं बेटा? कन्वर्सेशन वैसे तो हम लोग कन्वर्सेशन कर चुके हैं बडेटा कन्वर्सेशन में बहुत सारे कोष्चनांसेस हैं पेटा तो आज हम लोग क्या करेंगे? only half कोष्चनांसेस का रिवीजन करेंगे बाकी की जो आपके half कोष्चनांसेस हैं पेटा वो हम आपकी next क्लास में revise करेंगे ओके बेटा तो हम लोग conversation की class को two classes में divide करने बाले हैं ओके बेटा half question answers आज और half question answers आपकी next class clear बच्चे तो अभी हम लोग start करें ओके let's start तो kids आपकी conversation में आपका first question है what is your name तो आप क्या बोलोगे my name is फिर अपना name बोल दोगे जैसे अगर मुझसे कोई पूछता है कि what is your name तो मैं क्या बोलोगे my name is जोटस ना ऐसे ही आप अपना name बोलोगे my name is फिर अपना name बोलोगे next question है आपका how old are you how old are you मतलब कि आप कितने years के हो बेटा अगर आप 5 years के हो तो आप बोलोगे I am 5 years old अगर आप 6 years के हो तो आप बोलोगे I am 6 years old clear बेटा इसके बाद आपका next question है in which class do you study तो आप क्या बोलोगे I study in KG class आप लोगे KG class में पढ़ते हो ना बेटा तो क्या बोलोगे I study in KG class इसके बाद आपका next question है इन which school do you study तो आप अपने school का name बोलोगे, तो क्या है आप की school का name? The wisdom school तो आप कैसे बोलोगे? I study in the wisdom school. Clear बेटा? इसके बाद आपका next question है, where do you live? कि आप कहां रहते हो? आप सिर्सा में रहते हो ना? तो आप क्या बोलोगे? I live in सिर्सा. कि मैं सिर्सा में रहता हूँ. I live in सिर्सा. इसके बाद आपका next question है, how many eyes do you have? तो आप क्या बोलोगे? I have two eyes. How many ears do you have? I have two ears. How many nose do you have? I have one nose. How many hands do you have? I have two hands. How many legs do you have? I have two legs. ओके बेटा? इसके बाद आपका next question है, बेटा. Who are called parents? Parents को होते हैं, बेटे? Father और mother हमारे parents होते हैं. तो आप कैसे बोलोगे? किनकों बोलते हैं हम लो parents? तो क्या बोलोगे? Father and mother are called parents. Okay? Who are called parents? Father and mother are called parents. Next question है, what is your father's name? तो आपने पापा का नेम बोलोगे? तो कैसे बोलोगे? My father's name is Mr. पापा की नेम से पहले हमेशा Mr. लगता है ना? तो आप कैसे बोलोगे? My father's name is Mr. फिर अपने पापा का नेम बोलोगे. इसके बाद आपका next question है, what is your mother's name? Mother's की नेम से पहले Mrs. लगता है, mother, mama होती है ना? तो क्या बोलेंगे? Mother's name is Mr. फिर अपने भाई का नेम बोलोगे. आपका next question है, what is your sister's name? sister कॉल होती है, दीदी बहन. तो आप क्या बोलोगे? My sister's name is Mr. फिर अपनी दीदी का अपनी बहन का नेम बोलोगे. ओके बेटा, इसके बाद आपका next question है, where do you take meal? जो हम लोग खाना खाते हैं, ना? मील कहते हैं, उसको हम लोग दिन में कितने ताइम्स मील खाते हैं? त्री ताइम्स ना? breakfast, lunch, dinner. तो वो हम खाना जो खाते हैं, उसको बोलते हैं, मील. Where do you take meal? आपना खाना कहां लेते हो? I take meal in dining room. बेटा, हम लोग डाइनिंग रूम में खाना खाते हैं, एक डाइनिंग टेबल होता है, उसमें उसको डाइनिंग रूम बोलते हैं, तो हम लोग खाना कहां खाते हैं, I take meal in dining room. ओके, इसकी बाद आपका next question है, where do you take bath? बाद मतलब नहाना, कि आप कहां नहाते हो? तो कहां नहाते हो आप bathroom में ना, तो आप कैसे बोलोगे, I take bath in bathroom, I take bath in the bathroom, हम लोग बाद रूम में नहाते हैं, ओके बेटा, इसकी बाद आपका next question है, where do you sleep? आप सोते कहां हो, sleep मतलब सोना, कहां सोते हो? तो आप क्या बोलोगे, I sleep in my bedroom, हम लोग बेड पे सोते हैं, जो हम बेड होता है, उस रूम को bedroom बोलते हैं, तो हम क्या बोलेंगे, I sleep in my bedroom, clear बेटा, इसकी बाद आपका next question है, how do you wish your parents in the morning, आप क्या बोलते हो अपने parents को morning में कैसे wish करते हो? How do you wish your parents in the morning, आप क्या बोलते हो अपनी ममा को, पापा को, दादा, दादी सब को, क्या बोलते हो, good morning होते हो न, तो आप कैसे wish करते हो उनको, good morning बोलते हो, तो आपको question है, how do you wish your parents in the morning, तो आप क्या बोलोगे, good morning, okay, इसकी बाद आपका next question है, what should you say when you meet teacher in the morning, बेटा, जब आप अपनी teacher से morning में मिलते हो, तो आप उनको कैसे wish करते हो, क्या बोलते हो, क्या बोलना चाहिए आपको, क्या कहते हो आप, आप से बोलते हो, good morning, आप स्कूल जाते हो, तो good morning wish करते हो, न, okay, बेटा, तो आपका question है, what should you say when you meet teacher in the morning, अगर आपकी teacher ma'am है, तो आप बोलोगे, good morning ma' बेटा, ऐसे ही आपका next question है, what should you say when you receive something, बेटा, अगर आप किसी से कोई चीज रिसीज करते हो, प्राप करते हो, तो आप क्या बोलोगे उसको, thank you, अगर आपको कोई चीज कोई देता है, तो आप उसको thank you बोलते हो, तो आपका question है, what should you say when you receive something, तो आप क्या बोलोगे, thank you, इसके वाल आपका next question है, what do you say when you do something wrong? जब आप कुछ गलत कर देते हो, wrong मतलब गलत, what should you say, what do you say when you do something wrong? जब आप कुछ गलत करते हो तो आप क्या बोलते हो, sorry बोलते हो ना, तो आप क्या बोलोगे sorry, okay भीटा, आपका next question है, what should you say when you want to take some thing? What should you say when you want to take something बेटा अगर आपको किसी से कोई चीज लेनी है तो आप कैसे बोलोगे मैं आपको पहले भी बताया ना बेटा जब हम request करते हैं तो हम may word use करते हैं तो आप क्या बोलोगे I should say कैसे बोलना चाहिए आपको May I take it please क्या मैं इसको ले सकता हूँ तो आप question है हमारा ध्यान से सुनना What should you say when you want to take something अगर आप किसी से कोई चीज पाना चाहते हो लेना चाहते हो तो आप कैसे बोलोगे May I take it please क्या मैं इसको ले सकता हूँ उसकी बार आपका next question है Before entering the classroom What should you ask बिटा अगर आपको एक class के अंदर आना है एक classroom है आप बाहर गए वे आपको अंदर आना है तो आप कैसे पूछोगे क्या बोलोगे क्या पूछोगे आप बोलोगे क्या बोलोगे बिटा May I step in sir अगर sir है तो अगर ma'am है तो may I step in ma'am Step in means कि मतलब एक step आगे बढ़ाना बेटा उसकी जगह पर अगर आप यह मुश्किल लगता है तो आप यह भी कर सकते हो May I come in sir या May I come in ma'am तो क्या question है हमारा Before entering the classroom What should you ask आपको क्या पूछना चाहिए I should ask हमें पूछना चाहिए May I come in sir May I come in ma'am या May I step in sir या May I step in sir आपके wish है आपको जो easy रगता आपको बोड़ सकते हो इसके बाद हमारा next question है What should you say When you wish a person on success अगर किसी person को कोई success मिली है सफलता मिली है Suppose करो वो first आया है तो आप उसको क्या बोलोगे आपको क्या बोलना चाहिए आपको बोलना चाहिए Congratulations I should say मुझे हमें बोलना चाहिए Congratulations तो हमारा question है What should you say When you wish a person on success अगर कोई किसी को success मिलती है तो आपको क्या बोलना चाहिए Congratulations ओके बिटा तो ये हमारे वो question answers मैं लग हाफ question answers थे जो हम लोगों ने revise किये बिटा आपको अच्छे से अपने घर पे ध्यान से सुनना है और ये question answers जब अच्छे से learn हो जाएंगे तो आपकी next class में और question answers आजाएंगी ओके बिटा तो आपको अच्छे से learn करना है अपने घर पर और अपनी ममा को कहना है आपसे एकी करकी वो question पूछेंगी आप उसका answer करों दे ओकी बिटा ओकी बाबाई टेक क्या